हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने अपनी पिछली वीडियो में panelled और glazed Window के डिटेल कंपैरिजन को देखा था, अगर आपने यह वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो का लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप देख लेना। और आज इस वीडियो में मैं आपको panel Window को लगाने के फायदे और नुकसान के बारे में बताऊंगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, जानने के लिए आप अंत तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें। ओके फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम panel Window की Advantages मीन्स फायदों की बात करें तो सबसे पहली बात तो यह glazed Window से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल होती है। नंबर टू, इनके ज़्यादा सैंड रेजिस्टेंट और नॉन विजिबल होने के कारण यह घर में ज़्यादा प्राइवेसी और सिक्योरिटी प्रोवाइड करती हैं। नंबर थ्री, panel Window को ईजिली किसी भी शेप में मैन्युफैक्चर किया जा सकता है। और number four, panel window room में लाइट को कंट्रोल करती है इनके सॉलिड panel और Window शटर के साथ। तो ये तो है panel Window की Advantages. अब अगर इनकी Disadvantages मीन नुकसान के बारे में देखें तो सबसे पहली बात तो इनका वेट बहुत ज़्यादा होता है as compare to glazed window. Number two, ये Window बहुत ही कॉस्टली पड़ती हैं as compare to glass window, क्योंकि ये वुड से बनाई जाती हैं जो बहुत कॉस्टली होती हैं और आज के समय में जिसे अफोर्ड करना बहुत मुश्किल है। नंबर थ्री, अगर आप इन विंडोज़ को बंद करते हैं हवा, बारिश, धूल, मिट्टी या मॉस्किटो किसी भी कारण से, तो ये साइमल्टेनियसली आपके रूम में लाइट को कम कर देती हैं। नंबर फोर, जब ये Window बंद होती हैं तो रूम में कोई भी लाइट प्रोवाइड नहीं कर पाती। नंबर फाइव, अगर इन विंडोज़ में अच्छी वुड इस्तेमाल न की गई हो तो ये Window बेंड हो जाती है और इनकी शेप बदल जाती है, जिससे कई बार इन्हें बंद करने में भी प्रॉब्लम होती है। और number six, sliding panel window को इनके हैवी वेट के कारण स्लाइड करने में भी काफ़ी डिफिकल्टी होती है। तो यह है panel Window की Advantages और Disadvantages. इन्हें ध्यान में रखकर ही आप अपने घर के लिए इन्हें प्रेफर करें। ये छोटी सी वीडियो सिर्फ आपकी गुड टू नो नॉलेज के लिए बनाई गई है। तो I hope कि दी गई जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ आप हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें हमारी हर नई आने वाली वीडियो से अपडेटेड रहने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्द मिलता हूँ हमारी नेक्स्ट वीडियो में एक और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप बने रहें अपने चैनल my engineering support के साथ। और वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, have a nice day.